अलका लांबा, कांग्रेस पार्टी पर अर्बन नक्सल का आरोप फिर चस्पा कर दिया गया, ठेका दे दिया आपने अर्बन नक्सल को। कौन है ये अर्बन नक्सल?
आपको आरटीआई से गृह मंत्री मंत्रालय से पता लग गया ना कि क्या है।
हम्म।
देश की सरकार गृह मंत्रालय बताता है अर्बन नक्सल नाम की कोई चीज नहीं है और किसी तरह की कोई जानकारी नहीं है। 140 करोड़ की देश का प्रधानमंत्री, प्रधान से प्रचार मंत्री है वो, पीएम मतलब प्रचार मंत्री, वो देश में प्रचार पे निकले हुए हैं। मैं राज, राजस्थान की राजधानी जयपुर में बैठी हूँ, भोपाल के बाद सीधा यहीं पर आए। जुमले की बारिश हो रही, गैर जिम्मेदाराना बयान दिए जा रहे। प्रधानमंत्री जी अपने भाषणों में अर्बन नक्सल इस्तेमाल करते हैं और इन्हीं के दिल्ली के सांसद संसद भवन में खड़े होकर एक दूसरे चुने हुए सांसद को उग्रवादी आतंकवादी बताते हैं। ये बौखलाहट है पूरी तरह से भाजपा की कि इनके पास अपनी ही डबल इंजन की सरकार मध्य प्रदेश में कैसे बनाई, सबने देखी कि 18 में हमें बहुमत मिला, लेकिन इन्होंने खुद इनके मंत्री कहते हैं कि कैसे होलसेल में हमने विधायक खरीदे और अब रिटेल में वो वापस जा रहे हैं, यानी कि लोकतांत्रिक चुनी हुई स्थिर सरकार को कैसे स्थिर किया, लेकिन डबल इंजन की सरकार बनाई, लोगों को क्या मिला, लोगों को क्या मिला?
हम्म।
आज व्यापम पे वो चुप रहे, शिवराज जी का नाम नहीं लिया, शिवराज जी की उपलब्धियों पर कुछ नहीं कहा, पूरी तरह से कांग्रेस के ऊपर हमलेवार रहे। ये भूल गए कि जहां आप खड़े हैं वहां आपकी सरकार है।
हम्म।
खुशी होती मणिपुर में भी चुनाव होता कि आप छत्तीसगढ़ से राजस्थान तो आए, लेकिन मणिपुर आज भी प्रधानमंत्री जी आपकी डबल इंजन की सरकार है, आपका इंतजार कर रहा है कि आप मणिपुर कब आएंगे। ये आपके पास आंकड़े हैं centre for monitoring Indian economy के। तीन साल में 31 लाख जॉब चले गए, तीन साल में 31 लाख नौकरियां गई हैं, इसमें 26 लाख महिलाओं की नौकरी गई है। और इसके अलावा आप जिस मध्य प्रदेश में भोपाल में जहां डबल इंजन की सरकार है, वहां पर 70 लाख युवाओं ने अपने रोजगार जो है वो खो दिए हैं।
ठीक है, अलका लांबा, अर्बन नक्सल होने का, अर्बन नक्सलियों से मिले होने का ये जो आरोप है, आप गंभीरता में इस बात के प्रति निश्चिंत हूं कि इसकी गंभीरता आप समझती होंगी, तो विरोध क्या केवल टीवी debates में होगा या कांग्रेस इसका और आगे बढ़कर कोई विरोध करना चाहेगी जिसका विरोध होना चाहिए, लेकिन खामोशी है चारों तरफ?
प्रधानमंत्री जी कुछ नहीं कहते। बिल्कुल। देखिए, प्रधानमंत्री जी इनके सांसद हो, इन्होंने ठान लिया कि ऐसे मुद्दे उठाएंगे, ऐसा विवाद उत्पन्न करेंगे जिसका देश की समस्याओं से कोई लेन देन नहीं है, और मकसद एक होगा कि जो देश के असल मुद्दे हैं, जो समस्याएं हैं, उनसे ध्यान भटकाना। अगर आप कांग्रेस से पूछेंगे, बिल्कुल हम हिलेंगे नहीं अपनी जगह से।
हम्म।
हम अडानी पूंजीपति मित्रों के जो बड़े बड़े घोटाले हैं उस पर सवाल पूछते रहेंगे। हम किसानों की आय कब दुगनी होगी इस पे सवाल पूछते रहेंगे। हम दो करोड़ नौकरियाँ युवाओं को हर साल मिलनी थी, कहाँ गई? हम महिलाओं को महँगाई की बात करते रहेंगे और आरक्षण पे, मणिपुर पे घेरेंगे। हम अपने मुद्दों से कतई नहीं हटेंगे और इन्हें इनके मंसूबों में कामयाब नहीं होने देंगे।
हम्म।
इंडिया वर्सेस पहले क्या बना दिया, भारत का विवाद पैदा कर दिया, फिर नया सत्र, विशेष सत्र बुलाया जाता है और एजेंडा ही नहीं पता किसी को। कोई कह रहा है वन नेशन वन इलेक्शन, कोई कुछ, लेकिन मुद्दे से भटकाना था। फिर इनके सांसद संसद में खड़े हो जाते हैं और देश भर में एक नया विवाद। अब प्रधानमंत्री जी नक्सल, अर्बन नक्सल का एक नया शगुफा चुनौती देते हैं देश के प्रधानमंत्री जी।
उस पर आप नहीं बोलेंगे। भाई, आप पर कोई कीचड़ उछालेगा, जवाब तो देंगे अलका लांबा, लेकिन मैं लौटूँगी आपके पास।
नहीं
एक सेकंड, मुझे थोड़ा सा वक्त दीजिए।
नहीं, निजी निजी जो भी हमले होंगे कांग्रेस राहुल गांधी जी जवाब नहीं देंगे।
हाँ हाँ।
हम बिल्कुल देश पे जो आक्रमण हो रहा है, बेरोजगारी, महंगाई, किसान, चीन का, उस पे हम इस सरकार को घेरेंगे।
ठीक है।
हम।